So hello guys, welcome back to Traidev. यार सॉरी अबाउट दैट कि एंड्रॉयड से रिलेटेड कोई वीडियो नहीं आई है बहुत टाइम से, बट यार थोड़ा सा मैं रिएक्ट के प्लेलिस्ट बनाने में बिजी था। सो, सो आज हम देखने वाले हैं कि आप कैसे एक OTP verification का यूआई बना सकते हो। ये बिल्कुल फंक्शनल है एंड आप इजीली अपना यूज़र से इनपुट लेके मोबाइल नंबर का and with mobile number verification as you can see इसका कीबोर्ड में टेक्स्ट आएगा ही नहीं, ठीक है। सो, इसके बाद यहाँ पे आपका फ्लैग है, आप नंबर भी चूज़ कर सकते हो, फ्लैग भी चूज़ कर सकते हो एंड उसके हिसाब से भी वेरीफाई कर सकते हो। Then we will click on send OTP and then आपके पास एक OTP आएगा, जो OTP आप यहाँ पे एंटर करोगे। That what we are creating today. यहाँ पे आप देख सकते हो मोबाइल नंबर ऐड करने के लिए चार इनपुट अलग अलग फील्ड्स हैं, सॉरी OTP ऐड करने के लिए चार अलग अलग इनपुट है। तो यहाँ पे आप अपना ईजिली OTP ऐड कर सकते हो एंड यूज़र से कोई भी एक्शन परफॉर्म करवा सकते हो, right. Did not receive the OTP, resend OTP button, okay. And आप नंबर भी देख सकते हो, यहाँ से नंबर चेंज का भी ऑप्शन है and then there is a verify button, right. तो ये पूरा यूआई हम बनाने वाले हैं। सोर्स कोड आपको गिटहब का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, बट सोर्स कोड लिखने से अच्छा एक बार समझ लो, समझ के ज़्यादा बेटर रहता है, जिसका आप कहीं भी कभी भी इसको लिख सकते हो, राइट। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यार देखो, मैंने मैं एक बनाई है मेन एक्टिविटी, इसको करना पड़ेगा साइड, डबल क्लिक, ओके। सो सबसे पहले मैंने एक मेन एक्टिविटी बनाई है, ठीक है, जिसके अंदर हमारे पास है एक्टिविटी मेन का यूआई, ठीक है। मैं इसको थोड़ा क्लोज कर देता हूँ, इसको देखते हैं सबसे पहले कि कंपोनेंट कैसे डिज़ाइन किया हुआ है, क्योंकि यार देखो मैं आपके सामने अगर कोड लिखूंगा ना तो उसमें लगेगा टाइम, या तो समझा ही सकता हूँ या लिख ही सकता हूँ, तो समझा देता हूँ, ज़्यादा बेटर है। तो स्टार्ट से समझते हैं। सबसे पहले ये कोऑर्डिनेटर लेआउट है। लेआउट्स के बारे में मैंने सीरीज़ अगर आपको चाहिए तो प्लीज़ आप कमेंट करो, ठीक है। देन इसके बाद है ये ऐप बार लेआउट, आप देख सकते हो ये इसका टॉप बार है। अगर आपको यहाँ पे लोगो या हैमबर्गर मेन्यू या नोटिफिकेशन आइकन जो भी आपको ऐड करना है आप इस टूल बार के अंदर ऐड कर सकते हो। It is customizable, okay. This is the app bar layout. Second we have linear layout. Linear layout guys आप इसमें हॉरिजॉन्टल वर्टिकल लेआउट ऐड कर सकते हो एंड ये स्टिक रहता है अपनी पोजीशन पे, ओके। एंड ये हमारा पेरेंट लेआउट है। उसके बाद है हमारा scroll view, and scroll view किसी एक पेरेंट के अंदर ही आता है, इसके अंदर आप मल्टीपल एलिमेंट नहीं ऐड कर सकते, ओके। तो स्क्रॉल व्यू के अंदर स्क्रॉल व्यू ऑफकोर्स ही बात है यार, मान चलो स्क्रीन का साइज़ थोड़ा छोटा है, ठीक है, स्क्रीन का साइज़ भी आप यहाँ से देख सकते हो, ये देखो API लेवल है एंड यहाँ से आप कोई भी मोबाइल में चेक कर सकते हो, तो डेस्कटॉप में आ रहा है, बिल्कुल सटीक आएगा। अगर हम देखो इसमें आ गया, ये मोबाइल है बड़ा, ठीक है, पिक्सल 3 4, ये जो भी आप साइज़ इसमें ले सकते हो, ठीक है, फोल्डेबल फ़ोन, राइट। तो इस तरीके से हम इसको यूज़ कर सकते हैं। और सबसे बेस्ट है इसमें भी कंस्टेंट यूआई। कंस्टेंट यूआई आप डालोगे ना उससे बेस्ट तो कुछ है ही नहीं, ठीक है। तो मैं इसको रिसाइज कर लेता हूँ वापस। आ, कौन सा था वो यार वो, ठीक है, हम्म, Okay, it is good to go, ठीक है। सो यहाँ पे आप मोबाइल नंबर ऐड, सॉरी हम स्टार्ट से गलत आ गए। Okay, scroll view, then there is a linear layout. In a linear layout you can see this is the only layout in it, and then there is a image view, ठीक है। इमेज व्यू के लिए आप मैंने मेल बॉक्स की इमेज यूज़ करी है, ये आपको कहीं भी आइकन मिल जाएगा नेट पे, गूगल पे, ठीक है। वरना एक मैं आइकन की लाइब्रेरी लिंक में डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से भी ले सकते हो, मैंने वहीं से लिया है। Then there is a O T P verification thing, ठीक है, कि आपको ओ टी पी वेरिफिकेशन लिखना है। एंड देन आप देख सकते हो इस टेक्स्ट में भी मैंने यहाँ पे ऐड किया है, we will send you an one time password on the mobile number, this on this mobile number. अब ये टेक्स्ट यहाँ पे नहीं है बट यहाँ पे आ रहा है। वो कैसे आ रहा है? बिकॉज यहाँ पे मैंने मेन एक्टिविटी से वो टेक्स्ट ऐड कर दिया, क्योंकि ये कस्टमाइजेबल हो सकता है, ठीक है। क्योंकि इसमें टेक्स्ट वगैरह मैंने कुछ चेंज करने हैं, देखो जैसे मैं दिखाऊँ क्या चेंज किया है, क्योंकि वो डायरेक्ट इनपुट में नहीं हो सकता, वरना आपको डबल इनपुट बनाने पड़ेंगे। क्या किया है देखो, one time password is bold, other text का कलर अलग है, इसका टेक्स्ट का कलर अलग है, तो ये मैंने किया है with the help of Java, okay, coding के साथ। नेक्स्ट टाइम पे हम पे एक हेडिंग ओ टी पी वेरिफिकेशन की, बहुत ईजी है, ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है। ये टेक्स्ट लेआउट अभी बताऊंगा कैसे इसको चेंज किया मैंने। Then enter a mobile number, ये भी एक टेक्स्ट है। देन फिर से लीनियर लेआउट, क्योंकि मैंने आपसे कहा था वर्टिकल या हॉरिजॉन्टल काम कर सकते हैं, so this is the horizontal linear layout, ठीक है। इसका वेट सम है हंड्रेड, राइट। एंड आप देख सकते हो एक लीनियर लेआउट ये है, बाय डिफॉल्ट हॉरिजॉन्टल रहता है। अगर मैं इसको देखो मैं करके दिखाऊँ कि ओरिएंटेशन वर्टिकल, देखो गायब हो गया, एक ही नीचे एक हो गया, ठीक है। तो इसकी लेआउट विड्थ हमने दे दी है जीरो डी पी, विड्थ दे दी है जीरो डी पी, बिकॉज हम चाहते हैं ये पच्चीस परसेंट स्क्रीन ग्रैब करे, ये हंड्रेड परसेंट है वेट सम इसका, एंड ट्वेंटी फाइव परसेंट ये ग्रैब करे। इसमें इमेज व्यू है and then there is a arrow button. यहाँ पे आप एक ड्रॉप डाउन भी लगा सकते हो जिसमें सारे आपके कम, आ, फ्लैग्स आएंगे, ओके। फ्लैग से आप कंडीशनल रेंडरिंग कर सकते हो इसके अंदर। Then there is a input field, edit text, ये मटेरियल नहीं है, नॉर्मल ही इनपुट फील्ड है। अभी मैंने इसमें कोई लाइब्रेरी का यूज़ नहीं किया है, डायरेक्ट बनाया है, ठीक है। ये फॉन्ट फैमिली है, गॉथम, गॉथम, <laughs> गॉथम याद होगा, ओके। डिज्नी यार कोई देखता ही नहीं है डीसी, ठीक है। तो ये एडिट टेक्स्ट है। Then there is a simple button, material नहीं है बट मटेरियल से अच्छा लग रहा है। इसमें मैंने बैकग्राउंड शेप दिया है, इसके अंदर सब आपको एग्जाम में मिल जाएगा। Then there is a font and ये टेक्स्ट कलर मैंने इसका वाइट रखा है। And use guys S P rather than pixel, ठीक है। एस पी एंड डी पी आप यूज़ करो ज़्यादा बेटर है, वो स्क्रीन साइज के हिसाब से काम करता है। Okay, so we are done with this screen, like जैसा कि सिंपल है। तो चलिए इसके अब कोड पे चलते हैं कि कोड पे कैसा काम हो रहा है। तो as we can see this is the tool bar first on navigation, it's click on. जब मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो क्या होता है, बैक, ठीक है, बंद हो गया वो। इसमें लिखा हुआ है ऑन क्लिक फिनिश, मैंने ऑन क्लिक फिनिश पे ही लगाया है। Now where is it, ओके, ठीक है, वापस ओपन हो गया। देन उसके बाद ये है get window flag full screen, आप देख सकते हो फुल स्क्रीन आ रहा है, इसके ऊपर टाइटल नहीं आ रहा, टाइम वगैरह नहीं आ रहा। अगर मैं इस विंडो को कमेंट कर दूंगा, देन इस, मैं एक बार रीस्टार्ट करता हूँ ऐप को, तो देखना क्या होगा। आइकन कुछ भी लगा लो यार, ठीक है। देखो अब इसमें टाइटल बार आ रहा है, लेकिन वो वाइट है ना, इसलिए देखने देखो वाईफाई का आइकन है, सबका आइकन है, ठीक है, नो टाइटल। तो ये चीज़ आप ऐड कर दो तो आपका ऐप लुकिंग आपके ऐप की अच्छी हो जाएगी। अब आप देख सकते हो मैंने टूल बार यहाँ पे कस्टमाइज़ किया है, tool bar set support action bar tool bar set action navigation icon is arrow button, जो ये एरो बटन आ रहा है, हमने यूआई में नहीं था बट हमने ऐड किया ये, ठीक है। एंड इसकी क्लिक पे ही हम अपने ऐप को फिनिश कर रहे हैं। बैक करेंगे नेक्स्ट स्क्रीन में। Then there is a O T P, ये ओ टी पी है, ओ टी पी का टेक्स्ट है, ये मत समझ लेना कि ओ टी पी जा रहा है, ये ओ टी पी का ये टैग, ये मैसेज लाइन है बस, ठीक है। देन जनरेट ओ टी पी, जो आपका सेंड बटन है, जनरेट ओ टी पी, ये देखो मैंने बटन डिक्लेयर किया है इसको, button, and there is a mobile number, इसको मैंने मोबाइल नंबर की फील्ड को एडिट टेक्स्ट को मोबाइल नंबर डिक्लेयर किया है, okay. Then O T P set text, ये समझ लो कि सेट टेक्स्ट मैंने कैसे लिखा है इसके अंदर, H T M L dot from H T M L. अब आप इसमें देख सकते हो कि मैंने क्या किया है, एक फॉन्ट ऐड किया है, फॉन्ट का कलर ऐड किया है, जो कि आप नहीं कर पाते डायरेक्ट टेक्स्ट में। तो आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे एक सी डेटा करके फॉन्ट लिखा है, फॉन्ट के अंदर मैंने टेक्स्ट किया है, इसके अंदर इसका कलर चेंज किया है। तो आप एक एडिटेबल या colourful text with the help of H T M L बना सकते हो, क्योंकि इसमें आप कोड बहुत करना पड़ता है वरना, ठीक है। देन इसके बाद है सेट ऑन क्लिक लिसनर, जहाँ पे मैं अपना ओ टी पी जनरेट कर रहा हूँ, ओके। ऑन क्लिक लिसनर सबको पता है। एंड गाइज अगर आपने अभी तक कोई ये प्लेलिस्ट नहीं देखी है जिसमें मैंने एंड्रॉयड की सारी चीज़ें बताई हैं कि कैसे एंड्रॉयड में हम स्क्रीन चेंज कर सकते हैं, material time picker, date picker dialog, custom tool bar, press back again to exit time, सब कुछ, ठीक है। तो प्लीज़ इसको जाके देखो। अब इसके बाद क्या है, ऑन क्लिक मैंने किया, किया तो अब मैं क्या करूँगा, mobile number dot get text to string method dot equals blank. अगर ये ब्लैंक है, ठीक है, जैसे मैंने मोबाइल नंबर नहीं ऐड किया तो ये सेंड ओ टी पी नहीं जाएगा, ठीक। देन उसके बाद क्या है, एक कंडीशन और लगाई है मैंने कि अगर लेंथ दस से ज़-, दस से कम है, जैसे मैं यहाँ पे चार नंबर ऐड करके छोड़ देता हूँ, भाई कम तो कर ही सकता हूँ ना, ज़्यादा मैंने कंडीशन लगा दी है, ज़्यादा कि मैं आपको कंडीशन बताऊँ मैंने कहाँ लगाई है, ये यूआई में लग जाता है, इसमें इतना ज़्यादा वो नहीं है। देखो यार मैक्स लेंथ और इनपुट टाइप फ़ोन, ये बहुत ज़रूरी है, सॉरी मिस हो गया मेरे से, बट इनपुट टाइप फ़ोन से क्या होगा कि आपका जो इनपुट टाइप है वो मोबाइल नंबर ही आएगा, रादर देन टेक्स्ट नहीं आएगा, ठीक है। सेम ऐसे ही hint is the place holder, ठीक है। एंड सेम ऐसे ही मैक्स लेंथ मैंने कर दिया टेन, तो ये दस से ऊपर तो नहीं जाएगा, दैट्स वाई मैंने यहाँ पे कंडीशन ऐड नहीं करी है ग्रेटर देन टेन की। बट अगर मैं मिनिमम डालता हूँ तो ये आता है please enter correct mobile number या वैलिड मोबाइल नंबर, ओके।
लास्ट में अगर ये तो कंडीशन दोनों की दोनों फॉल्स फॉल्स होती हैं तो हमारा एल्स में आ जाएगा कोड। एंड एल्स में मैंने कुछ नहीं करा है कि मेन एक्टिविटी के अंदर इस इंटेंट को शेयर कर दिया है टू नेक्स्ट स्क्रीन जो है मेरी main activity to start activity पे, ठीक है। और यहाँ से हम चाहे तो मोबाइल नंबर भी भेज सकते हैं, ठीक है। कुछ भी आपको शेयर करना है बंडल से आप कर सकते हो, वो मैंने वीडियो डाल रखी है, आप देख सकते हो। अभी मैंने इसमें यूआई कवर किया है। अगर आप कमेंट करते हो तो मैं इसको functional, complete functional with the API call मैं इसको बना सकता हूँ, ठीक है। बट यार थोड़ा सा सपोर्ट आपका भी चाहिए, ठीक है। तो चलो यहाँ पे नंबर डाल के ना अपन मेन स्क्रीन में चलते हैं, मेन स्क्रीन में दिखाऊँ क्या हो रहा है। एंड ध्यान से देखना, कोई भी चीज़ समझ में ना आए कमेंट करके पूछना, एंड यार लाइक तो बनता है, ठीक है। अब देखो मैंने सेंड OTP किया, ये आगे बढ़ गया। ये स्क्रीन बहुत यूज़फुल है कि इसमें कैसे काम हो रहा है। तो मैंने किया मैं एक्टिविटी मैन टू के अंदर, ठीक है, इसको थोड़ा सा बंद कर दो चाहो तो, ठीक है। एंड ये क्या डेस्कटॉप पर पड़ा हुआ है, ओके माई बैड, पोर्ट्रेट कर दो इसे, ठीक है। चलो इस पर काम करते हैं, ठीक है। तो एज इट इज़ है, लेआउट मैंने ज़्यादा चेंज नहीं करा है, स्क्रॉल व्यू भी एज इट इज़ है, देन इमेज व्यू है, ठीक है, इमेज व्यू आप देख सकते हो। देन टेक्स्ट है, OTP verification सेम है, ज़्यादा मेहनत नहीं करी है मैंने इसमें, और वही OTP सेम टेक्स्ट है, इसको भी मैंने कस्टमाइज़ किया। हाँ, सबसे मेन काम है यहाँ पे, देखो यार इसके लिए ना लाइब्रेरी आती है। अगर आप OTP लाइब्रेरी सर्च करोगे ना, डिपेंडेंसी ग्रेडल की, मेवन की, आपको ईजिली मिल जाएगा। बट यहाँ पे हम कस्टमाइज़ क्यों कर रहे हैं, क्योंकि इसके लिए हमें पूरी जार इंक्लूड करनी पड़ रही है, विच इज़ ओके. बट अगर हम कस्टमाइज़ कर सकते हैं या तीन OTP की फील्ड लिख के हम ये काम कर सकते हैं, तो एक जार फाइल क्यों ही इंक्लूड करनी पूरी, ठीक है। तो देखो ये है OTP box वन, मतलब इसमें एक नंबर आएगा। इसमें आप देख सकते हो मैक्स लेंथ मैंने आपको बताया था वन है, और इनपुट टाइप केवल फ़ोन है, फ़ोन मतलब नंबर, ठीक है, इंटीजर आपको नंबर ही लेना है जब तो, ठीक। और ये मैंने डिज़ाइन कैसे किया है, इसका बैकग्राउंड है नल, ठीक है, एंड इसका फॉन्ट गॉथम जो मैं पूरे प्रोजेक्ट में यूज़ कर रहा हूँ इसमें, okay, and text colour hint मैंने ये सेट कर रखा है, और जो रियल कलर है वो ब्लैक होगा, ठीक है, ये ग्रे है वो ब्लैक होगा। सो देन ये एक इनपुट बॉक्स है लीनियर के अंदर, ये सेकंड है, और आप देख सकते हो ये हॉरिजॉन्टल चल रहा है, ठीक है, ग्रेविटी मैंने इसकी सेंटर की हुई है। तो input box one, input box two, three, four. अगर आपको कोई नया इनपुट बॉक्स ऐड करना है तो वेरी ईजी, इसको कॉपी करो और एक नया ऐड कर दो, ठीक है, ईजिली ऐड हो जाएगा, सेंटर में ही ऐड होगा। जैसे सिक्स डिजिट का OTP है आपका, तो मैंने फोर डिजिट का यूज़ किया, ज़्यादातर फोर डिजिट चलते हैं। देन डोंट रिसीव OTP, ये एक टेक्स्ट है, एंड रिसेंट OTP का एक मैंने टेक्स्ट ऐड किया है, तो इसकी ऑन क्लिक पे मैं OTP दोबारा भेज सकता हूँ। देन सेम वेरीफाई बटन, मतलब ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है, बहुत ईजिली आपका यूआई बन जाएगा और बहुत ही क्लासिक यूआई लग रहा है। तो अब बात करते हैं कि मैंने एक्टिविटी टू में मैंने क्या किया है। तो एज इट इज़ ये वही सेम कोड्स है, ठीक है, जिसमें flag full screen, flag full screen, ठीक है, टूल बार एंड ऑल, ठीक है। देन मैंने यहाँ पे इनपुट बॉक्स लिए हैं चार, जो कि मैंने एडिट टेक्स्ट लिए हैं, आप देख सकते हो। अब इसमें फंक्शनलिटी कैसे काम कर रही है मैं दिखाऊँ पहले।
उसके बाद हम यूआई पे आगे बढ़ते हैं। देखो क्या होना चाहिए कि जैसे ही मैं एक नंबर ऐड करूँ तो मेरे को दूसरे नंबर पर स्विच होना चाहिए, मैं बार यूज़र बार बार क्लिक नहीं करेगा हर फील्ड पर। तो मैंने फोर क्लिक किया, automatic shift to five six three one, मतलब और मैं अगर बैक करूँगा इसे तो बैक में मुझे ऐसे करना पड़ेगा क्योंकि मैंने अभी ऑन फोकस लगाया केवल ऐड करने पर। डिलीट करने पे भी आप खुद से ऐड लगा सकते हो, ठीक है। जैसे मैंने वन ऐड करा, ये नेक्स्ट स्क्रीन में स्विच हो जाएगा, फिर इसी तरीके से, ठीक है। अब ये काम कैसे हो रहा है मैं बताऊँ कि अगर मैं ओ टी पी बॉक्स वन के अंदर एक मेथड कॉल कर दूं which is sorry interface call कर दूं, आप देख सकते हो ये इंटरफेस है। और गाइज अगर आपको Java में पढ़ना है कि Java में interface, classes, abstraction, overriding, overloading क्या होता है, तो यार ये लेक्चर है, ठीक है। मैं बताऊँ कहाँ पे है, हाँ ये प्लेलिस्ट है Java की, इसमें फंडामेंटल ऑफ Java आप इजीली पढ़ सकते हो, ठीक है। कंप्लीट लेसन है यार, और बाकी और लेसन इसमें ऐड हो रहे हैं एडवांस Java के लिए भी, ठीक है, तो आप इसको भी रेफर कर सकते हो। Then there is a text watcher, ये एक इंटरफेस है जिसमें हमें तीन मेथड ओवरराइड करने के मिलते हैं, before text change, on text change या आफ्टर टेक्स्ट चेंज। मतलब ऑन टेक्स्ट चेंज जब आप टेक्स्ट चेंज कर रहे हो तो ऑटो कंप्लीट टेक्स्ट व्यू भी इसमें इसके लिए यूज़ होता है। Then there is a after text change, तो हमने क्या करना है आफ्टर चेंज के बाद, बहुत सिंपल, अगर editable is not equal to null, ये एडिटेबल में आपका टेक्स्ट आ जाता है डायरेक्ट, कोई गेट टेक्स्ट टू स्ट्रिंग करने की जरूरत नहीं है, इसमें टेक्स्ट है डायरेक्ट। तो अगर ये नल नहीं है तो हम क्या करेंगे कि अगर एडिटेबल की जो लेंथ है टेक्स्ट की वो equal to equal to one है, वन ही होगी वैसे सो ऑफकोर्स, ठीक है, तो इसको हम दूसरे बॉक्स पे फोकस करवा देंगे। ये रिक्वेस्ट फोकस एक मेथड है इनपुट टेक्स्ट के लिए जिससे हम फोकस कर जाते हैं, जैसे जावास्क्रिप्ट में होता है ना फोकस के लिए डॉट फोकस फंक्शन, सेम ऐसे ही। तो सेम मैंने ऐसे ये चार फील्ड कॉपी करके आप चाहो तो एक इसका सिंगल मेथड भी बना सकते हो, उसमें पास कर सकते हो, तो बट अभी के लिए मैंने इसको ऐसा कर दिया है। और अगर आपको जैसे ही मैंने आपसे कहा था कि एक फील्ड और बढ़ानी है तो इसको कॉपी करो और यहाँ पे केवल वेरिएबल्स के नाम चेंज करना है, राइट। और वेरीफाई बटन पर अभी मैंने कुछ नहीं वेरीफाई किया, ना ही उसको मैच किया है, क्योंकि उसके लिए एपीआई कॉल लगेगा। So guys if you want API calling in that project और any other project, so please comment API calling in a comment section, okay. So guys ये था आपका पूरा स्क्रीन लेआउट कैसे काम करता है, कैसे हमने लीनियर लेआउट यूज़ किया है, एंड देन कैसे हमने ओटीपी की स्क्रीन बनाई है, ओके। सो प्लीज़ अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, बाकी कमेंट वगैरह तो कर ही दोगे आप, है ना। एंड सेकंड थोड़ा सा अपडेट है, Android की अगर लिस्ट देख रहे हो, Java की लिस्ट देख रहे हो, तो यार एक फ्लटर की भी देख लेना, ठीक है। फ्लटर में क्या है, अगर आप हाइब्रिड app बनाना चाहते हो तो बहुत ही ईजीली बना सकते हो। मैं काफ़ी अच्छे यूआई डालने वाला हूँ इसके ऊपर कि कैसे हम फ्लटर की app बना सकते हैं, बड़ा मज़ा आएगा, ठीक है। चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और भाई ये एक इंस्टाग्राम का छोटा सा पेज है, इस पर कुछ फॉलोवर है तो थोड़े से बढ़ा दूँ, ठीक है। चलो मिलते हैं, बाय बाय।